यूट्यूब चैनल knowledge FataFat में मेरा नाम है विशाल प्रजापति। तो गाइज आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि ए के टू के बी फार्मा थर्ड ईयर और फाइनल ईयर के छात्रों का रिजल्ट कब तक डिक्लेयर कर दिया जाएगा। जी हाँ गाइज, जैसा कि आपको पता होगा एक दिन पहले बीटेक थर्ड ईयर का भी रिजल्ट आ चुका है, लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल है कि बी फार्मा थर्ड ईयर और बी फार्मा फाइनल ईयर का रिजल्ट कब तक आएगा। साथ ही दूसरी बड़ी गुड न्यूज आ रही है कि आप लोगों का admit card आ चुका है ऑफलाइन exam का, तो किन किन ईयर के छात्रों का admit card आ चुका है आप लोग ईआरपी पर जाकर अपना admit card डाउनलोड कर सकते हो। सारा कुछ वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। चलिए बढ़ते अपडेट की तरफ। उससे पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आज 14 मार्च की डेट में अभी अभी ए के टू की तरफ से एक नया सर्कुलर जारी किया गया जो कि admit card को लेकर। तो बहुत सारे छात्र मुझे इंस्टाग्राम पर और कई जगह मैसेज करके बोल रहे थे कि सर हमारा admit card शो हो रहा था, लेकिन अब दूसरा कुछ दिखा दिखाई दे रहा है कि एग्जाम शेड्यूल नॉट ऐसे कुछ करके दिखाई दे रहा है और हमारा admit card अब फिर से दोबारा गायब हो चुका है। तो ऐसा क्यों हो रहा है? लेकिन अभी अभी ए के टू की तरफ से ऑफिशियल सर्कुलर जारी करके बताया गया है कि सत्र 2021-22 के बीसम सेमेस्टर के द्वितीय चरण की समस्त पाठ्यक्रमों के प्रथम सेमेस्टर मतलब B pharma BTech first first year और बीटेक बी फार्मा पाठ्यक्रम के तृतीय सेमेस्टर मतलब सेकेंड ईयर के रेगुलर एवं कैरियर प्रतिभाग में प्रतिभाग करने वाले छात्र छात्राओं के प्रवेश पत्र जारी किए जाने के संबंध में। तो यहाँ पर बताया गया है कि 22 मार्च से 6 अप्रैल के बीच में आपका रेगुलर एवं कैरी ओवर का एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा B pharma BTech first year और सेकेंड ईयर के छात्रों का। तो जितने भी कैरी ओवर और रेगुलर के छात्र हैं उनका admit card जारी कर दिया गया है। आप लोग जाके अपने ईआरपी पोर्टल पर अपना admit card डाउनलोड कर लीजिए। अगर admit card में थोड़ा बहुत इशू आ रहा है तो एक दिन और रुक जाओ, कल तक प्रॉपर शो होने लगेगा। लेकिन अभी के लिए फ़िलहाल आप लोग जाओ, आपका admit card आ चुका है, समझ गए। बाकी बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि उनका कैरी ओवर का नहीं सब्जेक्ट शो कर रहा, तो ये मैटर आपके कॉलेज से सॉल्व होगा, अपने कॉलेज के एचओडी से बात करिए। अब बात करें कि बी फार्मा थर्ड ईयर और फोर्थ ईयर का रिजल्ट कब आएगा, क्योंकि भाई B M B A B tech सबका आ गया। तो देखो आज चौदह तारीख को आज हो सकता है शाम में सात बजे आठ बजे किसी भी टाइम बी फार्मा फाइनल का फाइनल ईयर का रिजल्ट आ सकता है, जहां तक पूरे 90 परसेंट चांसेस लगाए जा रहे हैं। और मैंने भी पता किया आज 90 परसेंट चांसेज है कि बी फार्मा फाइनल ईयर का रिजल्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। हो सकता है वीडियो अपलोड होने के पाँच मिनट बाद आ जाए।
तो गाइस यार आज मैं आपको एक बेहतरीन एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जो कि डेली हंट द्वारा डिज़ाइन किया गया है। जी हाँ गाइस, जिसका नाम है Dailylearn. ये इस बार आपको iachieve नाम की स्कॉलरशिप का प्रोग्राम भी चला रहा है, जिसमें आप लोग पार्टिसिपेट करके स्मार्टफोन, लैपटॉप और स्मार्ट वॉच जीत सकते हो। तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से फटाफट से जाके आप लोग स्कॉलरशिप के लिए रजिस्ट्रेशन करिए और 50 करोड़ रुपए तक का आप लोग लाभ उठाइए। बाकी इसकी खास बात यह है कि यहाँ पर आपको CBSE board, UP board, JEE, NEET की लाइव क्लासेज हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में आपको मिल जाएंगी और आप लोग इजीली स्टडी कर सकते हो। Dailylearn जल्दी अपना एप्लीकेशन भी लाने वाला है प्ले स्टोर पर, तो देरी किस बात की, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक है वहाँ जाओ, स्कॉलरशिप के लिए रजिस्ट्रेशन करके अपना लाभ उठाओ।
या तो सात बजे या तो आठ बजे रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाए आज की डेट में, नहीं तो कल तो देखो भाई कल कंफर्म है रिजल्ट आ जाएगा, लेकिन आज बी फार्मा फाइनल ईयर के रिजल्ट आने के चांसेज है और बहुत कम चांसेज बनते हैं। देखो इसमें दोनों कंडीशन हो सकती है। अब ए के टू के मोड के ऊपर कोई जान नहीं सकता, जैसे डी डब्ल्यू ऑफिस हुआ नहीं यूपी स्कॉलरशिप की तरह की, चलो डी डब्ल्यू अधिकारी से बात कर लेते हैं। अगर ए के टू चाहेगा तो B pharma third year fourth year का एक ही साथ आज ही रिजल्ट डिक्लेयर कर देगा, नहीं तो आज बी फार्मा फाइनल ईयर का रिजल्ट आ सकता है, बाकी कल जो थर्ड ईयर वाले होंगे उनका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो आप लोग थोड़ा वेट करो, बाकी उम्मीद है कि आज आ जाएगा। आगे कुछ कहना नहीं चाहूँगा, जैसे ही रिजल्ट आएगा आपको मैं वीडियो के माध्यम से बताऊँगा। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। आप लोग कंटिन्यू बने रहो और हाँ, चैनल को नहीं सब्सक्राइब करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। जैसे ही रिजल्ट आता है सबसे पहले मैं आपको वीडियोस बना के बताऊंगा कि हाँ भाई आपका रिजल्ट आ चुका है। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।